नमस्कार, papa mummy kitchen dot com में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही कम तेल में चटपटा और स्वादिष्ट चिवड़ा, जो कि पाँच ही मिनट में बनके तैयार हो जाता है। वैसे तो ये चिवड़ा बना के रखते हैं, दस पंद्रह दिन भी ख़राब नहीं होता है, पर इतना स्वादिष्ट होता है कि हमारे घर में तो दो तीन दिन में ही ख़त्म हो जाता है। तो आइए जानते हैं इसकी रेसिपी। namkeen चिवड़ा बनाने के लिए हमने ढाई सौ ग्राम चिवड़ा लिया है। ये पतला चिवड़ा है। मार्केट में दो तरह के चिवड़ा मिलते हैं, एक मोटा होता है जो कि बटाटा पोहा बनाने में काम आता है, और ये पतला चिवड़ा होता है जो हम कम तेल में बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इस चिवड़े को हम सबसे पहले सेक लेंगे। सेकने के लिए हमने कढ़ाई में डाल दिया है इसे और गैस चालू कर देते हैं। ये चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी चिवड़ा आप सेकें ज़्यादा तेज़ आंच में नहीं सेकें। तेज़ आंच में क्या है, ये जल जाएगा, अच्छा नहीं सेकेगा। इसको आंच स्लो और मीडियम में रख करके सेकें। ज़्यादा चिवड़े को जब हम बनाते हैं तो उसको फ्राई करके बनाना पड़ता है। ज़्यादातर हमारे व्यूअर्स बोलते हैं कि हमारे को हेल्दी बनाना बताओ, तो ये हेल्दी चिवड़ा इस होली पे आप बना करके खा सकते हैं। और जब ये चिवड़ा आप बनाए उस समय थोड़ा मोटे तले की कढ़ाई हो आपके पास तो उसको आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें चिवड़ा अच्छा सिकेगा और जलेगा भी नहीं। अभी ये चिवड़ा हमारा सिक कर तैयार हो गया है और गैस को बंद कर देंगे। और मैं आपको बताती हूँ चिवड़ा को कैसे चेक करें। कोई भी चिवड़ा का एक पीस ले लें और जब हाथ में इस तरह से लेंगे और चूरा करेंगे, एकदम चूरा हो जाता है। देखो अच्छा सिक जाता है तो पूरा चूरा हो जाता है। ये चिवड़ा अच्छा सिक के तैयार हो गया है। अभी इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। अभी चिवड़ा में डालने के लिए कुछ चीज़ों को हम हल्का फ्राई कर लेंगे। इसके लिए ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, सिर्फ दो चम्मच तेल डालेंगे और गैस को धीरे आंच में चालू कर देते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। अभी इसमें आधा कप सिंगदाना ले लेते हैं और उसको सबसे पहले हम भून लेंगे। आप देखेंगे कि ये सिंगदाना जो हम फ्राई कर रहे हैं इसमें ये बहुत ही कम तेल में कर रहे हैं। इसी तेल में हम पूरा चिवड़ा बनाकर तैयार करेंगे। दो चम्मच तेल में हमारा पूरा चिवड़ा बनके तैयार हो जाएगा। अब देखिए हमारे सिंगदाने थोड़े थोड़े चटकने लगे हैं। हल्के हल्के सिंगदाने जब चटकने लगे उसके अंदर हम ये भुने हुए चने हैं ये डाल देते हैं। इसको भी इसी के साथ हम भून लेंगे। आँच को हम धीरे ही रखेंगे। चने भी अभी सिंगदाने के साथ साथ में भूनते रहेंगे।
इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि ये बनाते समय आंच को आप स्लो और मीडियम के बीच में ही रखें। तेज़ आंच में करेंगे तो जलने लग जाएंगे। अभी चने भी भुन गए हैं। अभी इसमें हम करीब दस काजू लिए हैं, उसको दो दो टुकड़ों में कर दिया है, इसको भी इसके साथ भून लेंगे। और दस ही हमने बादाम लिए हैं, उसके भी इस तरह से दो दो पीस कर लिए हैं, ये भी इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ हमने एक टेबल स्पून तिल लिए हैं, इसको भी इसके साथ भून लेंगे। और एक टेबल स्पून ही हमने वाटरमेलन के सीड लिए हैं। आपके पास कोई चीज़ नहीं हो तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, और आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, क्योंकि namkeen खाने में बहुत अच्छा लगता है। फिर अभी इसमें हम एक हरी मिर्ची को छोटा छोटा काट लिया है, वो भी इसमें डाल देते हैं। ये भी इसके साथ अच्छी पक जाएगी और इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा इसमें। और धीरे धीरे पक करके सूख जाएगी मिर्ची इसमें। थोड़ा सा हमने नारियल लिया है, जिसको इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। इसके बीस तीस पीस ऐसे ले सकते हैं, या ज़्यादा भी ले तो भी खाने में टेस्टी लगता है। ये सभी चीज़ें हम धीरे आंच में बना रहे हैं। इसी के साथ अभी हम बीस तीस कड़ी पत्ते हैं, ये भी डाल देते हैं, ये भी इसके साथ पक जाएंगे। कड़ी पत्ते धीरे धीरे आंच में ये सूख जाते हैं। इसमें एक टेबल स्पून हमने किशमिश लिए, इसको भी डाल देते हैं। इन सभी की खुशबू अभी बहुत ही अच्छी आने लग गई है, क्योंकि धीरे धीरे सभी ये पकने लग गए हैं और खुशबू इसकी बहुत ही अच्छी आ रही है। ये सभी फ्राई करने का काम हम दो चम्मच तेल डाला था उसी में हो रहा है। ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी बनके तैयार होता है। कड़ी पत्ता वगैरह देख पा रहे हैं आप, कड़ी पत्ता वगैरह सभी सूख गए हैं इसमें, कुछ भी गीला सी नहीं इसमें, क्योंकि धीरे धीरे आंच में ये सभी सूख रहे हैं। हरी मिर्ची थोड़ा महीन महीन काट के डालें कभी भी इसमें, जिससे कि अच्छी सूख जाती है मिर्ची। अभी सभी चीज़ें हमारे अच्छे से भुन गई है। अभी इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डाल देते हैं, डेढ़ चम्मच इसमें हमने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। हल्दी का कलर भी इसमें अच्छा आ गया है। थोड़ा सा इसमें हम आधा चम्मच जितना हम इसमें मिर्ची डाल देते हैं।
क्वार्टर चम्मच इसमें हम काला नमक डाल देते हैं। काला नमक का फ्लेवर भी इसमें बहुत ही अच्छा आता है। सभी मसाले भी इसके अंदर अच्छे भुन गए हैं। अभी इसमें हम जो चिवड़ा को हमने सेक कर रखा था वो डाल देते हैं। पूरा चिवड़ों को हमने डाल दिया है। धीरे धीरे इसको चलाते रहेंगे, ऊपर नीचे इस तरह से करेंगे और पूरा चिवड़े में अच्छा कलर आ जाएगा। अभी इसमें हम एक टेबल स्पून शक्कर को लिया था और एक चिपटी हमने साइट्रिक एसिड लिया था, यानी नींबू का सत लिया था। दोनों को हमने साथ में पीस लिया है। ये पीस करके डालें जिससे इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसको भी इस इसके साथ में मिक्स कर लेते हैं। इसका जो खट्टा मीठा टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। अब सभी मसाले चिवड़े के ऊपर अच्छे से लग गए हैं। चिवड़े का कलर भी आप देख पा रहे हैं, एकदम से अच्छा येलो कलर हो गया है। मिर्ची इसमें हमने कम डाली है क्योंकि हरी मिर्ची हमने काट के डाल दी थी। यदि आपको ज़्यादा मिर्ची पसंद हो तो आप ज़्यादा मिर्ची भी डाल सकते हैं। अभी ये हमारा चिवड़ा बनके तैयार है और गैस को बंद कर देते हैं। तो इस तरह का चिवड़ा बना करके आप ठंडा करके लीक टाइट डब्बे में पैक करके रखेंगे तो पंद्रह दिन भी ख़राब नहीं होता है। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह के अन्य रेसिपीज़ के लिए यूट्यूब पर papa mummy kitchen को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.